और इस वीज एक बड़ी कबर आपको पंचकुला से बता दें जहां बलबगड गाओं सुनपीड में दो दलित बच्चों मिलें मामले में आज CBI कोट में सुनवाई होगी इस वक्ती बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां CBI में आज इस मामले को सुनवाई होनी है मामले में अगली सुनवाई 5 दिसंबर को होगी दो दलित बच्चों को जलाने का यह पूरा मामला है अगली सुनवाई में आरोपियों को दिश्चार्ज और केस की क्लोजर रिपोर्ट पर सुनवाई की जाएगी पंचकुला से बड़ी खबर जहां बलबगड गाउं में सुनपेड में दो दलित बच्चों को जलाने का यह मामला सामने आया और इस पूरे मामले में आज CBI कोर्ट में सुनवाई होगी मामले में अगली सुनवाई में आरोपियों को दिश्चार्ज और केस की क्लोजर रिपोर्ट पर सुनवाई की जाएगी पंचकुला से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दे जहां बलबगड गाउं सुनपेड में दो दलित बच्चों को जलाने का मामला सामने आया अगली सुनवाई में आरोपियों को दिश्चार्ज और केस की क्लोजर रिपोर्ट पर सुनवाई की जाएगी इस पूरे मामले में आपको बता दे दो दलित बच्चों को जलाने का ये मामला सामने आया था अगली सुनवाई में आरोपियों को डिस्चार्ज और केस की क्लोजर रिपोर्ट पर सुनवाई की जाएगी बड़ी खबर आपको पंचकुला से बता रहे हैं जो आप बलबगर गाउं सुनवाई में दो दलित बच्चों को जिलाने का मामला सामने आया था और जाब जानकारी के साथ समधाता उमंग हमारे साथ जूल गई है उमंग इस पूरे मामले में आज सुनवाई पूरी हो गई अगली सुनवाई कब होगे और आज के सुनवाई में क्या कुछ रहा जिए बिल्कुल देखे संपवेड अग्मी कारण मामले में विशेष सीवेड को उन्जाद सुनवाई हुए ये सुनवाई के दरान अपरी जो अदालत है सीवेड की विशेष उसते मामला निश्विड दालत में ट्रांसर किया गया है अगली सुनवाई के लिए पांच दिसमबर को होगी पूरा मामला बलबगड गाउं के सुनपेड का है जो हाँ पर दोदले बच्चों को जला दिया गया था और इस पूरे मामले में आज सीवेड कोर्ट में सुनवाई की है और आज को सुनवाई पूरी होने के बाद अगली सुनवाई पांच दिसमबर को होगी पांच दिसमबर को अब इस पूरे मामले में अगली सुनवाई कोर्ट में की जाएगी जहां आगले सुनवाई में आरोपियों को डिस्चार्ज और केस की क्लोसर रिपोर्ट पर सुनवाई की जाएगी